हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel job notification hub पे। और आज जो हम बात करेंगे SSC CGL की, काफ़ी ज़्यादा वेट किया जा रहा है अभी बच्चों के द्वारा कि आखिर कब जो है आपका रिजल्ट आएगा। तो कब आएगा भाई, इस वीडियो में बात करेंगे कुछ फैक्ट्स के साथ, तो वीडियो में बने रहिए। और जो भी साथी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि आगे की जो भी अपडेट्स आती हैं SSC से रिलेटेड उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जैसे SSC की जो भी अपडेट्स आती है, छोटी बड़ी आंसर की है, ऑफिशियल आंसर की है, सबमिशन है, जो भी भर्ती आती है, या फिर एडमिट कार्ड है, रिजल्ट है, हर एक अपडेट पे मैं वीडियो डालता रहता हूँ। जैसे अभी करंट में आपके रिजल्ट आए थे, SSC जेई का रिजल्ट आया था, स्टेनो सी और डी का रिजल्ट आया था, तो उसमें आपने भी देखा होगा सबसे पहले ही आपको अपडेट किया था मैंने। चलिए भाई मैं बता देता हूँ, देखिए क्या क्या चीज़ें जो है आपकी रहने वाली है, जो आपकी उम्मीदें लगाई जा रही है वो क्या लगाई जा रही है। तो सबसे पहले तो देखिए दो रिजल्ट, तीन रिजल्ट आपके पेंडिंग अभी, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ SSC CGL का सबसे पहले, ठीक है, उसके बाद SSC आईएमडी का, उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ SSC एमटीएस टीयर टू का भी, ठीक है। तो ये तीन रिजल्ट आपको पेंडिंग देखने को मिल रहे हैं। तो जो उम्मीदें लगाई जा रही है SSC एमडी आईएमडी को आप पीछे छोड़ दीजिए, दो रिजल्ट आप रखिए, SSC CGL plus SSC MTS. तो इन दोनों रिजल्ट्स में से आज की डेट में चार फेब को, ठीक है, चार फेब को इन दोनों रिजल्ट्स में से एक रिजल्ट जो है आपको देखने को मिल सकता है भाई आज की डेट में। किसी कारणवश जो है आज अगर आपका रिजल्ट नहीं आता है तो पाँच फेब को तो रिजल्ट आपका नहीं होगा भाई, संडे है, ऑफिस क्लोज रहेगा, तो छः फेब तक आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है। और SSC CGL की पॉसिबिलिटी जो है ज़्यादा बताई जा रही भाई, 99% जो है SSC CGL का जो रिजल्ट है एमटीएस से पहले डिक्लेयर किया जाएगा, और एमटीएस का जो रिजल्ट है वो जा सकता है भाई आपका 10 फेब तक। और एमटीएस का किसी रिजल्ट पहले आता है तो जो सीजीएल का रिजल्ट है वो फिर 10 फेब तक जा सकता है। तो ये ही जो रीजन रहने वाले हैं। हो सकता है SSC आईएमडी का रिजल्ट भी आपका सीजीएल से पहले आ जाए। तो ये कुछ पॉसिबिलिटी बताई गई है। कुल जो आपका टोटली अगर हम बात करें तो आज या छः तारीख, इन दोनों में से आपको एक रिजल्ट, इन तीनों में से दो डेट मैंने आपको दी है, चार और छः, इन दो तारीखों में से अगर मैं बात करता हूं तो या तो सीजीएल का रिजल्ट आ सकता है, या फिर आपका एमटीएस का आ सकता है, या फिर आईएमडी का रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा अभी, ठीक है। तीन रिजल्ट मैंने दिए हैं, दो डेट दी है, इन दोनों डेट्स में से आपको रिजल्ट एक जरूर देखने को मिल जाएगा। ये वीडियो मैं डिलीट भी नहीं करूंगा और सारी चीज़ें जो है कमेंट्स भी ओपन रहते हैं, आप कमेंट्स भी कर सकते हो। जैसे बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स ने आपको बताया था कि आपका जो सीजीएल का रिजल्ट है तीस जनवरी या फिर इकतीस जनवरी से पहले आ जाएगा, कुछ ऐसी चीज़ें बताई थी। मैंने वीडियो उस टाइम भी डाली थी भी, मैंने आपको क्लियर बताया था कि जनवरी में आपका रिजल्ट नहीं आएगा। तो आप वीडियो भी देख सकते हो, एंड स्क्रीन में मैं वीडियो छोड़ दूंगा, वहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने कहीं पे भी ये नहीं बोला था कि आपका जो रिजल्ट है जनवरी में आएगा। ठीक है, मैंने आपको क्लियर बताया था या तो फेब के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आ सकता है या फिर सेकंड वीक तक भी जा सकता है। उसका रीजन ये भी बताया था मैंने, अगर SSC आईएमडी का रिजल्ट पहले आता है तो सीजीएल का रिजल्ट जो है सेकंड वीक फेब में आएगा। तो अभी पॉसिबिलिटी यही बताई जा रही है, जो चीज़ें मैं अभी भी वही चीज़ें बोल रहा हूँ जो मैंने पहले बोली थी। तो अभी दो डेट्स मैंने आपको दिए, चार और छः, इन दोनों डेट्स में से एक रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा अभी। यही एक अपडेट थी आप सभी साथियों से शेयर करनी थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही रिजल्ट की कोई अपडेट आती है तो आपको इस चैनल पर सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।